दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो मैं आपको बताने वाला हूं ना, अगर आप दोस्तों मेरी बात को फॉलो करते हैं तो इस बात को दोस्तों आप लोग लिख लीजिए। एग्जाम के बाद दोस्तों आप लोग जो है ना मुझे थैंक यू जरूर बोलेंगे और इस बात को जरूर आप लोग लिखेंगे कि सर आपने जो बताया था ना यही हमारे एग्जाम में काम आया। देखिए होता क्या है दोस्तों, आप एग्जाम फर्स्ट टाइम देने जाएंगे, ठीक है ना, Bihar d.el.ed entrance exam, तो ऐसे में दोस्तों मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि क्या दोस्तों आपने कभी मॉक टेस्ट दिए हैं और क्या आपने कभी चेक किए हैं कि टोटल 25 MCQ questions करने में आपको कितना टाइम लगता है। नहीं आपने चेक किए होंगे, आप लोग एक बार चेक जरूर कीजिए, ठीक है ना। टोटल 25 क्वेश्चंस आप लोग MCQ कीजिए बुक से और देखिए कितना टाइम लगता है। होता क्या है दोस्तों, बहुत सारे स्टूडेंट जो है ना वो क्या करते हैं, सबसे पहले मैथ के क्वेश्चंस करने लग जाते हैं। अब मैथ में क्या है ना कि मैथ के मान लीजिए क्वेश्चंस आपको आता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो है ना टाइम का पता नहीं लग पाता स्टूडेंट को, और वो 25 क्वेश्चन करने में लगभग 50 से 60 मिनट तक लगा देते हैं। अब देखिए आप लोग, आपके पास 150 मिनट का टाइम है और इसमें दोस्तों मैथ के जो है 25 क्वेश्चन करने में आप मान लीजिए 50 मिनट का टाइम लगा देंगे, तो फिर बाकी क्वेश्चंस कैसे कर पाएंगे। तो इसलिए दोस्तों मैं कहना ये चाहता हूँ कि आपको एग्ज़ाम में जो है ना सबसे पहले उसी सब्जेक्ट को करना है जो आपको आता है और जिसमें टाइम कम लगे। मैथ भी मान लीजिए आपको आता है लेकिन आप मैथ में ज़्यादा टाइम लगाते हैं तो सबसे लास्ट में कीजिए, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, जैसे साइंस के 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे तो सबसे पहले आप साइंस के क्वेश्चंस कीजिए और 20 मिनट ही लगाइए, ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगाना है क्योंकि आपके पास टाइम कम है। और मैथ के क्वेश्चंस करने के लिए कम से कम आपको लास्ट में 40 मिनट जरूर रखना है क्योंकि मैथ के 25 क्वेश्चन करने में 25 मिनट नहीं लगेंगे, यही रीज़न है, ठीक है ना। देन उसके बाद आपको सोशल स्टडी की करना है तो 20 मिनट आपको यहाँ पर भी लगाना है। देन उसके बाद दोस्तों थर्ड नंबर पे आपको हिंदी की करना है और इसमें भी 25 ही मिनट लगाना है, ज़्यादा नहीं लगाना है। तो देखिए कितने मिनट हो गए। उसके बाद हिंदी की करने के बाद आपको इंग्लिश के करने हैं, ठीक ना। तो देखिए टोटल हम कर लेते हैं बीस बीस चालीस, बीस साठ, बीस अस्सी और पाँच पचासी, ठीक ना। और रीजनिंग के पन-, 10 क्वेश्चन करने में आपको जो है 15 मिनट लगाना है, तो 85 और 5 हो गया 90 और 10 सौ, मतलब कि यहाँ पर 5 सब्जेक्ट को करने पर आपको 100, मतलब कि 100 मिनट लग रहा है, ठीक ना। 1 2 3 4 5, ठीक ना, 5 सब्जेक्ट करने में आपके 100 मिनट लग गए। अब आपके पास बच गया मैथ के लिए 50 मिनट, ठीक ना। अब 25 क्वेश्चन आप 50 मिनट में आराम से कर सकते हैं। तो ये मैंने इसलिए बताना आपको इंपॉर्टेंट समझा क्योंकि दोस्तों स्टूडेंट यही गलती करते हैं, उन्हें फर्स्ट टाइम जब एग्जाम देने जाते हैं उनको टाइम का पता ही नहीं चल पाता क्योंकि उन्होंने पहले कभी चेक ही नहीं किया है कि मुझे इतने क्वेश्चन करने में इतना टाइम लग रहा है। तो प्लीज़ इन बातों को दोस्तों आप लोग ध्यान में रखिए और जिस सब्जेक्ट की क्वेश्चन आपको आता है और जिसमें आपका टाइम कम लगता है उसी को पहले करें और लास्ट में उस क्वेश्चन को करें जो आपको नहीं आता है, क्योंकि अगर आपका एग्जाम में रह भी गया जो क्वेश्चंस आपको नहीं आ रहा था तो बिल्कुल भी अफसोस नहीं होगा और नहीं आपका कोई नुकसान होगा। तो ये बातें इंपॉर्टेंट थे, तो इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा जब आप एग्जाम देने जाएंगे तो, ठीक है ना। और टाइम का भी ध्यान में रखिएगा कि कितना टाइम बचा और कितने क्वेश्चंस रह गए हैं अभी, ठीक है ना। और प्लेलिस्ट मैंने बना रखा है, अगर आप रीजनिंग, मैथ, साइंस, इंग्लिश की क्लासेस देखना चाहते हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर लीजिएगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा क्योंकि ऑल टॉपिक्स मैंने ऑलरेडी कंप्लीट करा रखे हैं। सो थैंक यू दोस्तों।